नमस्कार जी, मैं हूँ क्वीन ऑफ किचन और आप सभी का स्वागत करती हूँ फिर से अपने किचन में। और आज देखते हैं कि क्या बनता है हमारे किचन में, तो चलिए।
तो ये है आज का डिश ऑफ द डे और इसके इंग्रेडिएंट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएँगे। तो इसके लिए हमने लिए हैं 400 ग्राम पोहा या चूरा या फ्लैट एंड राइस कह सकते हैं। इसको हमने धो लिया है और इसका पानी अच्छे से निचोड़ के साइड में रख दिया है इसको। 500 ग्राम हरे मटर लिए हैं, ताज़े हरे मटर। 20 ग्राम किशमिश लिए हैं, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो। नमक अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा। एक तेज़पत्ता लिया है और एक टीस्पून गरम मसाला लिया है हमने। एक टीस्पून चीनी चाहिए, चीनी भी ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। एक टीस्पून अदरक का पेस्ट लिया है। एक चौथाई कप धनिया पत्ते को हमने काट के रखा है। दो हरी मिर्च लिए हैं, उसको भी काट के रखना है। एक टीस्पून जीरा लेना है। आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, चार टीस्पून तेल लिया है और एक टेबलस्पून घी लिया है। आठ कड़ी पत्ते लिए हैं। एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे। उस कढ़ाई में हम तेल डाल लेते हैं और जब तक ये तेल गरम होता है तब तक इंतज़ार करते हैं। बाद में इसमें हमें जीरा डालना है। जीरा जब तक गोल्डन ब्राउन होता है तब तक इंतज़ार करना है। ये लाइट और फ्लफी और गोल्डन ब्राउन बनते हैं जीरा। तो अभी हम हरी मिर्च डाल देते हैं और अभी अदरक का पेस्ट भी डाल देते हैं। अदरक को आप चाहो तो छोटे छोटे काट के डाल सकते हैं या जुलियंस में भी काट के डाल सकते हैं। मेरे घर में बचे हैं, इसीलिए मैंने पेस्ट बना के डाल दिया है। तो अभी हमें कड़ी पत्ते भी मिला लेते हैं। इनको अच्छे से फ्राई करना है। अभी हल्दी पाउडर डाल देते हैं और अब हरे मटर डाल देंगे। और अभी हम चीनी भी डाल देते हैं। चीनी जो है वो मटर का रंग हरा रखने में बहुत हेल्प करता है, तो इसीलिए हम चीनी डालते हैं। अगर आपको चीनी पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं।
अभी इसमें जो पूरा नमक जो है हम ले रहे हैं, उसमें से आधा नमक हम यहाँ अभी डाल देंगे और बाकी का आधा नमक जो है वो पोहा में डालेंगे हम। अभी तेज पत्ता और गरम मसाला भी डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिला लेना है और इसको ढकना है, ढक के इसको कुक होने देना है। जब तक ये हरे मटर कुक ना हो जाए तब तक इसको ढक के रखना है। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। तो अभी ढक देते हैं। जब तक ये उबल रहा है तब तक हम पोहे में जो नमक आधा रखा था वो नमक ऐड करके इसको अच्छे से मिला लेते हैं और साइड में रख देते हैं। और अब दो मिनट हो चुके हैं, अभी इसको, इसके ढक्कन निकाल के इसमें किशमिश डाल देना है। थोड़ा होशियार रहिएगा क्योंकि ये प्लेट के नीचे गर्मा, गरम बूंदे रहते हैं पानी के तो वो भाप पे गिर सकते हैं तो होशियार रहिएगा थोड़ा। तो अभी इसको अच्छे से मिला लेना है और फिर से ढक के फिर पाँच मिनट इसको कुक होने देना है। तो लगभग इसमें सात से आठ मिनट लग जाते हैं मटर को कुक होने में। तो अभी हम ढक्कन हटा देते हैं और चेक करते हैं कि अभी हमारे मटर कुक हुए हैं या नहीं। इसको आप इसमें से थोड़े से मटर लीजिएगा और या तो आप स्क्वीज़ करके भी देख सकते हैं या फिर आप एक दो मटर खा के देखिएगा कि कहीं कच्चे तो नहीं हैं। अगर कच्चे नहीं हैं तो हमारे मटर रेडी हैं। अभी इसमें हम पोहा डाल देंगे। जी हाँ वही पोहा जिसमें हमने बाकी का आधा नमक डाल के मिक्स करके रखा था। तो ये मटर चूरा जो है बनारसी का डिश है, बनारस का डिश है और ये ठंडी में, ठंडी के मौसम में बहुत ज़्यादा बनते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट भी रहते हैं। हमारे एक फ्रेंड ने ये रेसिपी सजेस्ट किया और उनके कहने पे हमने ये रेसिपी बना दिया। तो हमें भी बड़ा ही अच्छा लगा तो आप भी प्लीज़ एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही बेस्ट रहता है। तो अभी हम इसमें घी भी डाल देंगे। घी से बड़ा अच्छा स्वाद आता है इसमें। ये एक ऑथेंटिक रेसिपी है तो ये जैसा रेसिपी है हमने बिल्कुल वैसा ही बना दिया है। अभी हम धनिया पत्ता भी डाल देते हैं इसमें।
अब इसको अच्छे से मिला लेना है और आपका मटर चूरा रेडी है। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक दबा दीजिएगा। धन्यवाद।